वेल्कम तो स्कोप साइंस क्लास में हूँ जरलिष राना जी आज हम करने वाले हैं human lymphatic system human lymphatic system जो होता है एक network होता है जो consist करता है different tissues पर और organs पर और इसका जो main काम होता है इसमें होना होता है lymph का flow lymph एक colorless fluid होता है जिसमें white blood cells का portion content ज्यादा होता है और protein जो होते हैं बाकी वो कम होते हैं इसका compare to blood plasma इसके इलावा यह होता है जी इसका जो main role होता है इसने करना होता है body से toxins को और different जो wastage material होता है unwanted materials जो होते हैं इसने उनसे body को निजात दिलानी होती है तो जी यह तो हो गया हमारा एक brief introduction to lymphatic system अगर हम lymphatic system को देखें वैसे उसके components देखें कि वो किस किस चीज़ पर consist करता है तो वो करता है lymph पर consist करता है lymph हमने जैसे के पहले ही बताया मैंने के यह colorless fluid होता है जो clear fluid होता है colorless होता है जिसकी composition blood plasma से मिलती होती है लेकिन इसमें protein का content कम होता है दूसरे number पर आ जाती है lymphatic vessels lymphatic vessels जो उती है lymphatic capillaries पर consist करती है collecting ducts पर करती है, collecting vessels पर करती है और lymphatic trunks पर consist करती है नमबर 3 पर आ जाते हैं जी lymphoid tissues और नमबर 4 पर आ जाते हैं lymphoid organs lymphoid organs में different organs आ जाते हैं जिसमें red bone marrow, thymus, lymph nodes, tonsils और ये सारे involve होते हैं अगर जी हम आ जाते हैं, अगर हम अपना lymphatic system को देखें कि जैसे मैंने बताया कि इसके different organs हैं और इन सब organs ने इसका जो main अगर हम lymphatic system का काम देखते हैं तो एक इसका बहुत important function होता है कि इसने body को immunity provide करनी होती है ये immunity किस तरह provide करता है, अपने कौन-कौन से organs के थूप करता है अब हम ये देखते हैं सबसे पहले हम देखेंगे lymph nodes को lymph nodes क्या होते हैं जी एक small over like substance है एक जो structure present होता है जो बहुत important component है human body के immune system का ये help करता है fight करने में different infections होते हैं और ये एक तौर पे एक तरह से filter के तौर पे भी काम करता है lymph का जो मुक्तलिफ जो debris वगारा होती है lymph के अंदर present होती है ये उससे हमें निजात भी दिलाता है almost अगर हम इनकी दो amount देखें तो ये जो human body में 600 से 800 तक जो है lymph nodes present होते हैं इसके बाद हम देखते हैं जी tonsils को tonsils के अंदर जो ये किस तरह करते हैं इनके अंदर बहुत जादा lymphatic cells का cluster होता है pharynx region के करीब इसके बाद हम देखते हैं thymus को thymus में ये वह बहुत ही लार्ज जो सबसे जितने भी ओर्गन हमने देखे सबसे जो largest lymphatic organ है जिसमें बादी में बहुत जादा white blood cells होते हैं जो different जो है बादी को help करता है infection से fight करने के लिए इसके बाद आ जाते हैं जी हम देखते हैं अपने functions को lymphatic system के क्या-क्या functions होते हैं सबसे पहले तो हमने देखा कि ये body को immunity provide करता है इसके बाद हम देखते हैं कि different जो bacteria वगरा होते हैं उनको filter करता है foreign materials को filter करता है और भी जितने harmful materials हैं body से वो उनको filter करता है इसके इलावा ये जितने भी हमारे access fluids होते हैं उनको drain करता है और prevent करता है कि कहीं हमारे जो tissues हैं या cells हैं उनमें water logging ना हो जाए और blood supply में ये protein को transport back करता है और ये lymphocytes बनाता है जो body को protect करते हैं defend करते हैं हमारा immunity system होता है उसके थूर और ये क्या करते हैं body में antibodies भी बनाते हैं जो bacteria से fight करेंगे इसके इलावा जो एक और इनका बहुत important function है वो है कि ये intestine से fat को absorb करते हैं और इसे liver में transport करते हैं तो जी ये हो गए हमारे functions जो हम कहते हैं कि brief functions होगे lymphatic system के तो ये था जी हमारा एक brief overview human lymphatic system का उमीदे आपको ये पसंद आया होगा और comment section में अपनी feedback से हमें जरूर आगा कीज येगा next video तक till then stay tuned